अब तक तो आपने कीचन में इसको खाया होगा लिग में इसका फेसपेक आपको बनाना सिखाऊंगी आप इसे अपने स्किन पे लगाएंगे तो आपको लगेगा कि अब तक मैंने यह क्यू नहीं लगाया इससे लगाने के बाद आपकी जो एकने प्रॉब्लम है वो खतम हो जाएगी आपकी जो पिग्मेंटेशन की प्रॉब्लम है वो खतम हो जाएगी आपके डार्क स्पोर्ट खतम हो जाएगी एक पैक है जो आपको बहुत सारे फायदे देगा इसे आपकी स्किन बहुत अच्छी स्मूध और ग्लोइंग हो जाएगी आपको अपनी स्किन से थोड़ा सा रेड कलर जो है वो दूद में भी आपको नजर आ रहा होगा इसी से हम दो चमच दूद के निकाल लेंगे और इस दूद के साथ हम कॉटन की हेल्प से अपने फेस की अच्छे से क्लींजिंग कर लेंगे और बाकी बच्ची डाल को दूद के साथ ही हम ग्राइंड कर लेंगे इससे आपकी स्किन जो है वो एकदम से मुलाइम हो जाएगी देखिए मैंने अच्छे से अपने चेहरे को दूद से साफ कर लिया है क्लींजिंग के बाद मैंने अपने फेस को ठंडे पानी से साफ कर लिया है अब इस पे हम जो है फेस पैक यूज़ करेंगे तो इस फेस पैक को बनाने के लिए हम हमसूर दाल को जो हमने ओवरनाइट भिगो के रखी थी दूद के साथ ही इसे ग्राइंड करके इसका फाइन पेस बना लेंगे अब हम पैक बनाने के लिए दो चमच लेंगे बाकी जो है इसे हम ए टाइड इबे में बंद करके फ्रिज में दो तीन दिन के लिए रख सकते हैं हाफ टेबल स्पून जो है बेसन डाल देंगे और इसमें हम थोड़ी सी हल्दी डालेंगे इन सबको हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे और इसमें हम एक चमच दही मिला देंगे देखिए अब ये फाइन पेस जो है इसे हम अपने फेस पे लगाएंगे जब तक ये सूख न जाए तब तक आब आद न करेंगे और ये 10-15 मिंट तक इसे अपने चेहरे पे लगा रहने में आप इसे हटाएंगे तो पहले थोड़ा हाथों को गीला करके इसको सर्कुलर मोशन में आप स्क्रब करेंगे इस तरह से आप रब करेंगे देखिए मेरा फेस पैक 15 मिनट के बाद अब सुख गया है अब मैं गीले हाथों से इसको हलके से रब करूँगी इससे मेरे चेहरे की स्क्रबिंग भी हो जाएगी और मेरे स्किन पे जो डेड स्किन है वो भी ऐसानी से हट जाएगी आप इसे दो मिनट तक स्क्रब करें और कोशिश करें कि आप सर्कुलर मोशन में ही स्क्रब करें इसके बाद आप अपने फेस को ठंडे पानी से अच्छी तरह साफ कर लें देखिए मैंने अपना फेस पानी से साफ कर लिया है आप देख सकते हैं कि मेरी स्किन पे कितना अच्छा ग्लो आया है अगर आपको इसके वेस्ट रजल चाहिए तो आप हफते में इसे दो बर तो जरूर यूज़ करें आपको मेरा वीडियो कैसा लगा कमेट करके जूर बताएं मेरे चैनल को लाइक सब्सक्राइब जूर करें और हमेशा मुस्क्राते रहें